एक दिन की बात है, tuni chidiya उदास बैठी थी क्योंकि सारे jungle के पेड़ पौधे सूखने लगे थे। गर्मी का मौसम धीरे धीरे आने लगा था। तभी tuni chidiya कबूतर से बोलती है,
अरे लूसी बहन, इस jungle का हालात धीरे धीरे बिगड़ रहा है और हमारे बच्चे भी तो हैं। इतने दूर से हम लोग आते हैं भोजन के तलाश में। इस jungle में फिर भी हम लोग को थोड़ा सा ही भोजन मिलता है। जितना मैं भोजन लेकर जाती हूँ अपने बच्चों को ही खिला देती हूँ। मैं तो भूखी रह जाती हूँ पूरी रात। अभी तो भोजन मिल जा रहा है तो मैं अपने बच्चों को खिला देती हूँ। अगर इस jungle का और हालात बिगड़ जाएगा तो इस jungle में भोजन मिलना नामुमकिन हो जाएगा, फिर हमारे बच्चे भी भूखे मर जाएंगे। तुम करो कुछ लूसी बहन, कुछ उपाय बताओ ताकि हम लोग अपने बच्चों को सुरक्षित रख सके। लूसी बहन, मैं भी यही सोच रही हूँ टूनी बहन। हमारी एक मौसी है, हम लोग वहीं चलते हैं, हमारी मौसी कुछ मदद करेगी। तुम सही बोल रही हो लूसी बहन, चलो तुम अपनी मौसी के घर।
फिर tuni chidiya अपने बच्चों को पीठ पर बैठाकर फिर कबूतर के साथ में उड़ते उड़ते पहाड़ी वाले jungle में अपनी मौसी के घर पहुंच जाती है और कबूतर अपनी मौसी से बोलती है,
मौसी मौसी, हम लोग को सहारा दे दीजिए मौसी। हमारे jungle में जितने सारे पेड़ पौधे थे सब सूख गए हैं मौसी, इसलिए हम लोग आपके पास आए हैं। अगर उस jungle में हम लोग रहते तो हमारे बच्चे भूखे मर जाएंगे। और ये साथ में मेरी सहेली है, इसका नाम है टूनी, इसको भी आपकी सहायता की ज़रूरत है मौसी। अगर आपके पास ज़्यादा खेत है तो हम लोग को कुछ दे दीजिए ताकि हम लोग उसमें कुछ खेती कर सकें और आपको भी उसमें से भोजन दूंगी मौसी, और हम भी अपने बच्चों को खिला सकते हैं भर पेट मौसी। ठीक है तब लूसी, पास वाले खेत में चली जा, वहाँ टमाटर का फसल बहुत अच्छा होता है। ठीक है तब मौसी, हम लोग खेती करने के लिए तैयार हैं। आप हम लोग को कुछ टमाटर का बीज दे दीजिए ताकि हम लोग टमाटर उगा सकें। ठीक है तब लूसी, ये लो टमाटर का बीज।
फिर tuni chidiya अपनी बेटी को मौसी के पास छोड़ देती है। फिर वहां से खेत में दोनों पक्षी चले जाते हैं। कबूतर अपनी चोंच से जमीन एक तरफ खोद रही थी, दूसरी तरफ tuni chidiya टमाटर लगा रही थी। टमाटर लगाकर दोनों पक्षी अपने घर चले जाते हैं। कुछ दिन यूं ही बीत जाता है। फिर दोनों पक्षी अपने खेत में टमाटर को देखते हैं, फिर देखकर बोलते हैं,
लूसी बहन, तुम्हारी मौसी कितनी अच्छी है। अगर हम लोगों को तुम्हारी मौसी सहारा नहीं देती तो हम लोगों के बच्चे भूख से तड़प तड़प कर मर जाते हैं। हाँ टूनी चिड़िया, तुम सही बोल रही हो। नसीब में शायद ऐसा किसी को मौसी मिलती होगी। सच में हमारी मौसी बहुत अच्छी है। अच्छा ये सब बात छोड़ो टूनी चिड़िया, अब चलते हैं भोजन लेकर, हमारे बच्चे भी भूखे हैं, वो हमारा इंतजार करते होंगे। चलो टूनी चिड़िया भोजन लेकर। हाँ लूसी बहन, तुम सही बोल रही हो, हमारे बच्चे बहुत भूखे होंगे, चलो जल्दी।
फिर उसके बाद दोनों पक्षी भोजन लेकर अपने बच्चों के पास पहुंच जाते हैं। फिर tuni chidiya बोलती है अपने बच्चे से,
बेटा मुनमुन, ये लो, मैं तुम्हारे लिए भोजन लेकर आई हूँ। तुम्हें भूख लगी है ना बहुत जोर से? ये लो बेटा, ये भोजन खाकर अपना पेट भरो। हाँ माँ, मुझे बहुत जोर से भूख लगी है माँ, मैं ये भोजन खाकर अपना पेट भरूंगी माँ। सच में तुम मेरे लिए कितना मेहनत कर रही हो माँ, खेत में काम करके ये फसल उगा करके ला रही हो, फिर मेरे लिए भोजन ला रही हो माँ। सच में तुम मेरे लिए कितना कर रही हो माँ। अच्छा मुनमुन, ये सब बात छोड़ो, मौसी कहाँ है? मुझे उनसे बात करनी है। मैं यहाँ हूँ टूनी। टमाटर का फसल अच्छे से हुआ ना? तुम लोग भी ये टमाटर खा कर देखो कितना अच्छा मीठा लगता है। मैं तो इसी फल को उगाकर भोजन करती हूँ। और हाँ, तुम लोग को भोजन खाकर जितना बचेगा उतना बाजार में बेच देना, उसके बदले में पैसा मिलेगा, ताकि वो पैसे से फिर से बीज खरीद कर फिर से फसल उगा सको। ठीक है तब मौसी, हम और लूसी बाजार में टमाटर बेच आएंगे। ठीक है तब मौसी, हम लोग जा रहे हैं बाजार में टमाटर बेचने, हमारे बच्चों को अच्छे से देखभाल कीजिएगा। हाँ लूसी, तुम लोग जाओ, तुम्हारे बच्चों को अच्छे से मैं देखभाल करूंगी।
फिर दोनों पक्षी टमाटर लेकर बाजार में बेचने चले जाते हैं। फिर बोलती है टूनी,
टमाटर ले लो टमाटर, दस रुपए पीस, ताजे ताजे लाल लाल टमाटर है, ले लो कोई। अरे ले लो कोई भैया टमाटर, दस रुपए पीस है। कोई टमाटर ले लो टमाटर, दस रुपए पीस है, सस्ते दामों में बेच रही हूँ। कोई टमाटर ले लो टमाटर, ताजे ताजे है, पूरे बाजार में खोजने से भी ऐसा टमाटर कहीं पे भी नहीं मिलेगा। कोई ले लो, दस रुपए पीस है।
ये लोग कैसा टमाटर बेच रहे हैं, बाजार में चिल्ला चिल्ला करके बोल रही है ऐसा टमाटर पूरे बाजार में नहीं मिलेगा। चल कर देखते हैं इन दोनों के पास। फिर कौवा दोनों पक्षी के पास जाता है। फिर कौवा tuni chidiya से बोलता है, अरे तुम लोग ये कैसा टमाटर बेच रही हो?
और तुम्हारी सहेली बोल रही है कि ऐसा टमाटर पूरे बाजार में नहीं मिलेगा।
हाँ कौवे भैया, आपने सही सुना, ऐसा टमाटर पूरे बाजार में कहीं नहीं मिलेगा। आप इस टमाटर को देखिए, कितने लाल लाल हैं। ये टमाटर पूरे ताजे हैं, ये अभी अभी फसल हुआ है। एक बार ये घर पर आप ये टमाटर ले जाइए और इसका चटनी बनाकर खाइए, बिना चीनी का ही ये लगेगा मीठा। अरे कौवे भैया, आप इतना सोच क्यों रहे हैं? एक बार ये टमाटर खा कर देखिए, फिर मुझे आप बताइएगा ये टमाटर का चटनी कैसा लगा।
ठीक है tuni chidiya, तुम इतना बोल रही हो तो मैं लेकर जाऊंगा ये टमाटर, लेकिन एक समस्या है, मैं टमाटर लेकर जाऊंगा तो घर पर मेरी सौतेली माँ है, अगर उसे पसंद नहीं आया तो मुझे वो बहुत मारेगी, क्योंकि घर पर मेरी सौतेली माँ का ही हुक्म चलता है।
कुछ नहीं होगा कौवे भैया, आप लेकर जाइए तो सही, शायद आपकी माँ कुछ ना बोले और खुश हो जाइए टमाटर देखकर।
आप ठीक बोल रहे हैं, शायद मेरी माँ कुछ ना बोले। ठीक है तब आप मुझे टमाटर दे दीजिए, मैं लेकर के जाता हूँ।
फिर कौवा टमाटर लेकर अपनी माँ के पास आ जाता है। फिर कौवा अपनी माँ से बोलता है,
माँ माँ ये देखो, मैं टमाटर लेकर आया हूँ आपके लिए। आपको टमाटर का चटनी अच्छा लगेगा माँ। देखिए माँ, ये कितने लाल लाल हैं। कुछ बोलिए ना माँ।
तुझे कौन बोला था ये टमाटर लेकर आने के लिए? तुझे पता है ना, जब मेरा अपना बेटा लेकर आता है तब मुझे पसंद है। याद रख तू, तू मेरा सौतेला बेटा है, समझा तू?
माँ तुम ऐसे क्यों बोल रही हो? मुझे मालूम है मैं तुम्हारा सौतेला बेटा हूँ, लेकिन माँ सौतेला और अपना में क्या फर्क है? फिर भी मैं तुम्हारा बेटा ही लगता हूँ ना। ऐसे मत बोलो माँ, एक बेटे से ज्यादा प्यार करती हो और एक से थोड़ा सा भी नहीं। मुझे बहुत तकलीफ होती है माँ, इतना भी हमसे दुश्मनी मत करो माँ।
तू अपना बहुत ज्यादा मुंह चला लिया। सुन कान खोलकर मेरी बात, आज के बाद तू मेरे घर नहीं रहेगा। ये टमाटर उठाओ, जहाँ से लेकर आया है वहाँ निकल जाओ अभी के अभी। आज के बाद तुम मेरे घर मत आना, यहाँ तेरा कोई भी नहीं है, समझा तू? जाओ यहाँ से तुम टमाटर उठा करके।
माँ तुम गुस्सा मत करो, मैं अभी के अभी निकल जाता हूँ ये टमाटर लेकर। बस माँ मेरी यही तमन्ना है, तू अच्छे से रहना। अब मैं जा रहा हूँ माँ।
फिर कौवा टमाटर लेकर उन दोनों पक्षियों के पास जाता है। फिर बोलता है कौवा,
tuni chidiya, मैंने बोला था ना मेरी माँ टमाटर नहीं लेगी, क्योंकि मैं उनका सौतेला बेटा हूँ इसलिए। और तो और tuni chidiya, मेरी माँ मुझे घर से निकाल दी है। मैं अब कहाँ जाऊँ tuni chidiya, मेरा इस दुनिया में कोई भी नहीं है जिसे मैं अपना कहूँ। मुझे तो बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही है, अब मैं कहाँ जाऊँ और कहाँ रहूँगा।
कौवा भैया, आप टेंशन मत लीजिए, लूसी बहन की एक मौसी है, वो बहुत अच्छी है। मौसी आपको जरूर सहारा देगी, आप मेरे साथ चलिए मौसी के पास। हाँ कौवे भैया, मेरी मौसी बहुत अच्छी है, आप चलिए मेरी मौसी के पास। और वैसे भी पूरा टमाटर बेच दिए हम लोग। चलिए कौवे भैया अब।
ठीक है लूसी बहन, मैं चलने के लिए तैयार हूँ।
फिर तीनों पक्षी घर पर पहुँच जाते हैं। फिर कबूतर बोलती है अपनी मौसी से।
मौसी मौसी, हम लोगों ने पूरा टमाटर बेच दिया। वो तो सब ठीक है लूसी, ये तुम्हारे साथ कौन है और क्यों आया है यहाँ? मौसी, ये कौवे भैया है, हम लोग इन्हें लेकर आए हैं साथ में। वो दरअसल क्या है ना मौसी, ये कौवे भैया हम लोग के पास से टमाटर लेकर गए थे। इनकी माँ सौतेली है, इनकी हाथों से कुछ भी खाना नहीं पसंद करती हैं। और तो और मौसी, इनकी सौतेली माँ घर से निकाल दी है, इनके पास कोई घर नहीं है, इसलिए मैंने अपने घर लेकर आ गई हूँ। मैंने कुछ गलत नहीं किया ना मौसी? नहीं लूसी, तुम दूसरों की मदद की तुम्हारी ईश्वर मदद करेंगे। अब हम लोग एक परिवार की तरह साथ में सब मिलकर रहेंगे और एक दूसरे का हर दुख सुख में साथ देंगे। ठीक है लूसी?
फिर सारे पक्षी साथ में रहने लगते हैं और हर दुख सुख में एक दूसरे का साथ देते हैं और खुशी खुशी से ज़िंदगी बिताने लगते हैं।